नमस्कार, मैं डॉक्टर जे के पांडे और आप देख रहे हैं health awareness with JK. जैसा कि पिछले video में मैंने ethical और generic medicine ke bare में bataya था, उसी के बारे में मेरे इस video में भी आपको जानकारी मिलेगी। देखिए, हर चीज़ के दो पहलू होते हैं होते हैं, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव। हमारे यहाँ ज़्यादातर लोग निगेटिव सोच वाले हैं, निगेटिव थिंकिंग रखने वाले हैं। यहाँ तो ऐसे लोग ऐसे ऐसे लोग मिल जाएंगे कि यदि डॉक्टर को दिखाने गए और दो सौ रुपये उसकी फ़ीस दिए और फिर उनको कुछ नहीं निकला, बीपी शुगर सब कुछ उनका नॉर्मल है, उनको कोई कोई मर्ज नहीं निकला, तब भी ऐसे लोग भी पछताएंगे कि यार मेरे दो सौ रुपये चले गए और मुझे कोई बीमारी नहीं निकली। यहाँ लोग बाग हेल्थ इंश्योरेंस करा लेते हैं, दस हज़ार की पॉलिसी ले लेंगे और यदि वो एक साल के अंदर बीमार नहीं पड़े तो उनको खुशी होना चाहिए कि चलिए हम बीमार नहीं हुए, लेकिन उनको दुख होता है कि हमारा दस हज़ार रुपये चला गया, बताइए हमें बीमार नहीं पड़ा, फालतू में मेरा दस हज़ार चला गया। तो इस इस तरह के लोग यहाँ पे रहते हैं। तो अब अपने देश का दुर्भाग्य कहें या सौभाग्य कहें, क्या कह सकते हैं। अब यहाँ तो ऐसे ऐसे लोग हैं कि कोई गंदी फिल्म का गंदा एक्टर कोई भी बात कह दे, वो बात मानने के लिए तैयार हो जाएंगे और उसी को सच्चाई मानेंगे। पहली बात तो उस चीज़ के बारे में जानते नहीं और जानने की कोशिश भी नहीं करते हैं कि हम इस बारे में जानें। बस उस हीरो को अपना आइडियल मान लिए, उसकी फ़ोटो चिपका ले दीवारों में, जो उसने कह दिया वही सत्य है। अब जैसे satyamaeva jayate में आमिर साहब कहते हैं कि हमने सुना है, हमने सुना है कि एक बेसिन टेस्ट होता है और उस बेसिन टेस्ट के बारे में क्या है कि आदमी का खून निकालो, बेसिन में डाल दो, बेसिन टेस्ट हो गया। आपने सुना है तो किससे सुना है, ये क्यों आपने नहीं बताया कि हमने इन महाशय के द्वारा सुना है। ज़बरदस्ती की बात अपने शिक्षा जगत को बदनाम करने की, नकारात्मक सोच जनता में फैलाने के लिए बोल दिए। डॉक्टर साहब को बुलाए, डॉक्टर साहब बोलते हैं generic दवाइयाँ बहुत सस्ती हैं, डॉक्टर लिखते नहीं। Generic दवाइयाँ सस्ती हैं, आपने कभी इस मुद्दे पे बात रखी है कि generic दवाइयाँ किन को सस्ती मिलती हैं? यदि आप इतना समाज सेवा के भाव से उस शो को प्रस्तुत किए हैं तो आपको कोशिश करना चाहिए कि generic दवाइयों का रेट कम करें।
आम पब्लिक जब दवाइयाँ ख़रीदने जाती है तो उसको तो रेट टू रेट मिलती है। तो आप कोशिश करिए, सरकार से गुजारिश करिए, कहीं से भी कोशिश करिए कि generic दवाइयों में जो इतना ज़्यादा रेट लिखा रहता है वो रेट कम हो। आम पब्लिक कैसे जानेगी कि generic दवाइयाँ सस्ती मिलती हैं? वो तो रेट देख के निश्चित करेगी कि महंगी हैं कि सस्ती हैं। ये तो ठीक है कि MEDICALSTORE वाला उन्हें डिस्काउंट दे दिया तो ठीक है, नहीं दिया तो वो क्या कर पाएंगे? रेट तो उसमें हाई फाई लिखा है, ethical दवाइयों से भी ज़्यादा लिखा है। तो फिर हम कैसे मानें कि generic दवाइयाँ सस्ती हैं? डॉक्टर साहब कहते हैं ब्रांड के बारे में, ब्रांड के बारे में कहते हैं कि हमने कह दिया कि आपको दूध पीना है, अब गाय का भैंस का नहीं पीना है, आपको रामू की भैंस का ही दूध पीना है। अब रामू ब्रांड बन गया, उसके पास जाएंगे लोग बाग तो पाँच सौ रुपये लीटर दूध देगा। अरे ऐसे कैसे पाँच सौ रुपये लीटर दूध दे देगा? आप खुद सजेस्ट करते हैं कि आप कुछ भी चीज़ खरीदते हैं तो फेरी वाले से खरीदते हैं जो फेरी लगा के बेचते हैं, या आप किसी BRANDED में ही जाएंगे तो ख़रीदेंगे? जिसकी दुकान पे आपको भरोसा रहेगा, श्योर रहेगा कि हमें हंड्रेड परसेंट प्योरिटी के साथ दे रहा है, उसके पास लेंगे कि फेरी लगाने के वाले के पास लेंगे? फेरी वाले की क्या गारंटी है कि वो प्योर देगा और सस्ता देगा और BRANDED वाला चीज़ मिलावटी देगा? जब ब्रांड है वो तो ब्रांड ब्रांड ही रहेगा, उसमें मिलावट वो नहीं करेगा। तो मेरा कहने का मतलब है कि ethical और generic के बारे में मैं बता ही चुका हूँ। Ethical दवाइयाँ हमेशा अच्छी होती हैं, जिस पे विश्वास होता है वही डॉक्टर लिखेगा, जिस पर विश्वास नहीं होगा उसको नहीं लिखेगा। Generic दवाइयाँ यदि रिजल्ट नहीं देती हैं इच्छानुसार तो उसका कौन है माई बाप? सरकारी हॉस्पिटलों में डॉक्टर लिखते हैं generic दवाई, क्योंकि गवर्नमेंट ने कह रखा है कि सबको generic दवाइयाँ देना है। कहीं किसी के पास डॉक्टर जाके कहता है कि दवाइयों में क्वालिटी नहीं है, इन दवाइयों को ना दो, जो दवाइयाँ सप्लाई में आती हैं वही मरीजों को दी जाती हैं। क्यों ज़्यादातर छोटे स्तरों में, तहसील लेवल के जो पीएचसी हैं, छोटे हॉस्पिटलों में हैं, वहाँ मरीज़ क्यों नहीं ठीक होते हैं? क्यों हायर सेंटर के लिए जाते हैं? क्यों बाहर जाते हैं? क्यों प्राइवेट में आते हैं? प्राइवेट में दिखाने क्यों आते हैं? क्यों वहाँ से नहीं ठीक हो जाते हैं? सब यही कारण है। Generic दवाइयाँ सिर्फ सरकारी मानक में पास रहती हैं और बाकी ethical की बराबरी नहीं कर सकती हैं।
हमको एक बात आप लोग बताइए, डॉक्टर ethical दवाइयाँ लिखता है, क्यों लिखता है ethical दवाइयाँ? वो साढ़े पाँच साल की मेडिकल की पढ़ाई करता है, फिर उसके बाद दो साल पीजी की पढ़ाई करता है, इतना मेडिकल नॉलेज जो है अर्न करता है वो, घर में माँ बाप को छोड़ के, पूरे परिवार को छोड़ के, ज़मीन जगह बेच के, हर तरह की मजबूरियाँ सह के वो पढ़ाई करता है और तब जाके एक चिकित्सक बनता है, किसी विषय का विशेषज्ञ बनता है। उसके बाद वो आके एक फिल्म का एक्टर सौ में चार लोगों को इकट्ठा करके बोल देगा तो उसके कहने में वो दवाइयाँ लिखेगा, या कोई नेता, विधायक, मंत्री वो बोल दे कि डॉक्टर ऐसी दवाइयाँ लिखे, उसके कहने में लिखेगा, मतलब उसकी पढ़ाई व्यर्थ हो गई। उसका जो नॉलेज है वो उसको दबा दे। पाँच साढ़े पाँच साल की पढ़ाई, दो साल के बाद दो साल पीजी कोर्स, ये सब करने के बाद अपने नॉलेज को एक साइड रख दे और दूसरे के कहने पर दवाइयाँ लिखे। एक बेहतर डॉक्टर medicine के बारे में भी जानता है और मरीज के मर्ज के भी बारे में जानता है, तो वो दूसरे की राय में दवाइयाँ नहीं लिखेगा, उसको जो बेहतर लगेगा मरीज के स्वास्थ्य के लिए उसी में उसी दवाइयों को लिखेगा और वही सलाह देगा। यदि ethical दवाइयाँ रिजल्ट नहीं देंगी तो जो ethical दवाई ethical कंपनी वाले मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव उनके पास आते हैं, उनके मुंह में वो दवाइयाँ डॉक्टर फेंक देगा, बोल देगा कि दवाइयाँ आपकी रिजल्ट नहीं देती हैं। उन एम आर एम आर के द्वारा उस डॉक्टर का मैसेज कंपनी हेड के पास जाएगा जहाँ medicine की मैन्युफैक्चरिंग होती है, और वो कोशिश करेंगे कि बेहतर से बेहतर परिणाम देने वाले इसमें केमिकल एलिमेंट कंपोनेंट सब कुछ मिलाएं ताकि बेहतर परिणाम रहे। Generic दवाइयाँ असर नहीं करेंगी तो वो कहाँ जाएगा, किसके पास जाएगा? क्योंकि generic दवाइयाँ तो वैसे भी डायरेक्ट कंपनी से आती हैं, उनके न एम आर आते हैं न कोई उनका माई बाप होता है। इसलिए डॉक्टर ethical दवाइयाँ ही लिखते हैं। वो अपने नॉलेज को दबाना नहीं चाहते। जो उनको जानकारी है, जो उन्होंने पढ़ाई करके अर्जित किया है, जो उनके अंदर कॉन्फिडेंस है, वो उसी का उपयोग करेंगे। किसी के दबाव में, किसी के कहने में वो अपनी कलम नहीं रोकेंगे। वो जानते हैं कि इस मरीज को यही दवाई फ़ायदा करेगी। एक विधायक, एक नेता टाइप का आदमी चार लोगों को इकट्ठा करके भाषण दे दिया, video बना के वायरल कर दिया कि इस डॉक्टर ऐसा है वैसा है, उसका कहना मानेंगे कि वो अपनी पढ़ाई का, अपने नॉलेज का उपयोग करेंगे? आप लोग समझिए, किसी डॉक्टर की क्वालिटी जो है वो दूसरे पर डिपेंड करेगी कि उसकी जो क्वालिटी है वो अपने क्वालिटी के आधार पर ही दवाइयाँ लिखेगा। उसको जांच क्या कराना है एक आम पब्लिक से पूछेगा या एक थिएटर में नाचने वाले से पूछेगा। फिल्म में जो हीरो बने हैं वो हीरो नहीं है, वो अब उनको क्या बोलें कि क्या है, उनका कहना मानेगा एक डॉक्टर। पढ़ाई करने के बाद इतना वो नॉलेज लिया है तो जो दूसरा कह देगा उसके कहने पर वो दवाइयाँ लिखेगा। डॉक्टरों के ऊपर विश्वास करना गलत बात नहीं है। डॉक्टर कभी भी नहीं चाहता है कि हमारा मरीज़ ठीक ना हो। अब आज के समय में, इस महंगाई के दौर में आप HOSPITAL में जाओगे तो आपका चार्ज तो लगना है, फीस लगनी है। ये इतने बड़े बड़े जो हीरो बने घूमते हैं फिल्मों में, कभी आमिर खान साहब ऐसा वो किए हैं कि अपनी फिल्म का चार्ज ना लिए हों, बिना फीस के फिल्म बनाए हों? बता दें कितना उपकार किए हैं। एक भी फिल्म बता दें कि वो बिना पैसों की फिल्म बनाए हैं, पैसे नहीं लिए हैं। तो हमारा तो आग्रह यही है कि डॉक्टरों के ऊपर विश्वास करें और जो वो कहें वो हमेशा मरीज़ के हित में ही दवाइयाँ लिखेंगे, मरीज़ के हित में ही जांच कराते हैं, कोई गलत सजेशन नहीं देखते हैं। सिर्फ सोच सोच की बात है, निगेटिव सोच, पॉजिटिव सोच। यदि आधा गिलास पानी है आपके पास तो उसको आप यही सोचिए कि वो आधा गिलास भरा हुआ है, ना कि ये सोचिए कि आधा खाली है। हमेशा पॉजिटिव विचार दिमाग में रखिए, फिर आपको हर चीज़ अच्छी दिखेगी। निगेटिव तो हर कोई सोच सकता है, हर चीज़ के दो पहलू हैं ही, तो इसलिए हमेशा पॉजिटिव विचार रखिए और सुख से जीवन व्यतीत करिए। धन्यवाद। जय हिंद।